दो हज़ार चौबीस में वापसी हो सकती है।
राहुल जी की कहाँ?
जी।
<laughs>
इन दिनों देश भर में कई राज्यों में राहुल गांधी की अगुवाई में CONGRESS की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। हाल ही में ये यात्रा उत्तर प्रदेश पहुंची। एक तरफ जहां अखिलेश यादव से लेकर जयंत चौधरी तक ने यात्रा को शुभकामनाएं दी, तो वहीं सुभासपा अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar का राहुल गांधी पर दिया गया बयान चर्चा में है। दरअसल ओपी Rajbhar बस्ती दौरे पर थे। इस दौरान मीडिया कर्मियों ने राहुल गांधी पर सवाल किया तो वो हंस पड़े, जिसके अब कई मायने निकाले जा रहे हैं। बता दें कि Bharat Jodo Yatra पर राहुल की मेहनत पर जवाब देते हुए Rajbhar ने कहा कि यात्रा के माध्यम से वो अपना संदेश पहुंचा रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। लेकिन राहुल के दो हज़ार चौबीस में पीएम बनने के सवाल पर Rajbhar हंसने लगे और कहा कि वो बहुत दूर है। साथ ही उन्होंने कहा कि देश की आजादी के बाद सबसे ज्यादा विकास का काम CONGRESS ने किया। लाख पार्टियां सत्ता में आए, लेकिन जितना काम CONGRESS ने किया कोई नहीं कर सकता। वहीं आने वाले लोकसभा चुनाव और गठबंधन पर भी Rajbhar ने खुलकर बात की और कहा कि अभी चुनाव बहुत दूर है, वक्त आने पर इस पर भी विचार किया जाएगा। इस वक्त वो अन्य अभियानों में व्यस्त हैं।
देखिए, बेशक राहुल जी मेहनत कर रहे हैं, बेशक मेहनत कर रहे हैं और उसका रिजल्ट उनको मिल रहा है। एक माध्यम है पार्टी को जनता के बीच में, उसी के माध्यम से अपना संदेश जनता तक पहुंचाने का, तो जहां तक पहुंचा रहे हैं तहां तक उनको सहयोग मिल रहा है।
दो हज़ार चौबीस में वापसी हो सकती है।
राहुल जी की कहाँ?
जी।
<laughs>
ठीक है, छोड़ो।
सत्ता में
अभी बहुत दूर है, चुनाव आवे तक।
रिस्पांस के अनुसार जिस तरह की भीड़ है, टी शर्ट में ही केवल वो चल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको टी
टी शर्ट को लेकर बड़ा क्रेज है।
ठंडक नहीं लग रही उनको।
शर्ट को लेकर के जो चर्चा चल रही है।
देखिए, कोई ये चर्चा नहीं कर रहा है कि CONGRESS पार्टी देश में जब आज़ादी मिली तो सबसे ज़्यादा काम अगर भारत में कोई की तो CONGRESS पार्टी ने की। लाख पार्टियां सत्ता में आवे, जितना काम CONGRESS ने किया उतना काम कोई पार्टी नहीं कर सकती। उसका वजह है कि चूंकि देश को जब आज़ादी मिली तो तमाम चीज़ों की आवश्यकता थी, उस आवश्यकता को देखते हुए CONGRESS की सरकार थी, उन्होंने किया। अब उसी को आगे लोग बढ़ा रहे हैं। अगर आप आज कह रहे हैं कि एक्सप्रेसवे बन गया, तो पहले तो वो सड़क बनी थी ना, उसी का चौड़ीकरण हो रहा है।
बहरहाल, एक तरफ जहां Rajbhar राहुल गांधी की मेहनत और CONGRESS कार्यकाल में किए गए विकास कार्यों की तारीफ कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी के पीएम बनने के सवाल पर उनका बयान हैरत में डाल रहा है। गौरतलब है कि दो हज़ार बाईस चुनाव के बाद सपा से तल्खी के बीच Rajbhar की बीजेपी से नजदीकियां छिपी नहीं है। आने वाले वक्त में राहुल को पीएम पद मिलता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन ओपी Rajbhar के इस बयान पर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public खबर के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि चैनल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक्त से पहुंच पाए।